हेलो एब्रीवन वीडियो के इस सीरीज में मैं अलग-अलग इंस्टिट्यूट जैसे दिरिष्टी आईएस, आस्था आईएस, परफिक्शन आईएस, परम आईएस, इंतिहान और एडुटेरिया के टेस्ट सीरीज से साइन्स और मैथ के कोश्चन्स को डिसकस करने जा रहा ह हूं आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, सेर कीजिए और यदि इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किये हैं तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए तो चलिए सुरू करते हैं साइन्स का फर्स्ट क्वेश्चन है, निमलिखित में से कौन सा योगिक छार यानि अलकली यानि बेस के रूप में प्रियोग नहीं किया जाता है, तो कैल्सियम हाइड्रक्साइड, CAOH का होल्टू, ये एक बेस है, अलकली के रूप में इसका यूज किया जाता है, पोटेसिय नाइट्रोजन हाइड्रक्साइड, यदि आप लिख है, N की बैलन्सी 3 होती है, तो OH का होल 3 हो जाएगा, होल 3, ये हाइली अनेस्टेबल कंपाउंड है, और ये थोड़े ही समय में तूट करके, नाइट्रस एसीड बना लेता है, HNO2, HNO2, एसीड बना लेता है, मतलब ये बेस नहीं है, बेस के जीशा इसका यूज नहीं किया जाता है, यानि अलकली के रूप में इसका यूज नहीं किया जाता है, नाइट्रोजन हाइड्रक्साइड का, तो किसका प्रियोग नहीं किया जाता है, नाइट्रोजन हाइड प्रमुखता से पाया जाता है तो अंगूर में प्रमुखता से टारिक एसिड पाया जाता है और साथ ही इसमें मैलिक एसिड भी पाया जाता है थोड़ा सा तो प्रमुखता से पाया जाने मला जो अंगूर में वो है टारिक एसिड टारिक एसिड का फर्मूला क्या होता है यह सिलिक यहां सिलिक एक लगा दीजे यह हैं यहां पर भीovho लगा दीजे नेचर एक लगा इसले यहां पर भी ह लगा इद हर एट ग्रूप कारबॉक लेने की डबल ओयाच सी डबल ऌयार। ही इदर लगा दीजे और इधर COOH1 और acid group लगा दीजिए इसको कहते हैं tartaric acid तो इसका फर्मूला कितना हो जागा carbon जो है वो कितना है carbon 4 है तो C4 hydrogen count किजिए 6 है तो C4H6 और oxygen जो है वो 6 है C4H6O6 इसका molecular formula होता है तो इसमें से tartaric acid प्रमुखता से पाये जाता है right option C होगा next question निमन में से कौन photochemical smog का घटक है photochemical smog का घटक है जो गर्म सुस्क और खिली धूप वाली जलवाईव में होता है तो सबसे पहले ये जानिए कि photochemical smog बनता कैसे है तो जब ultraviolet solar radiation में से यानि sun से आनेमली ultraviolet light यानि UV rays nitrogen के oxide पर परती है तो photochemical smog बनता है और photochemical smog में जो है nitrogen के oxide तो होते ही है ओजोन भी होता है पैन भी होता है sulfur के oxides भी होते है तो nitrogen के oxides तो होता ही है ozone भी होता है so right option यह हो जाएगा more than one next question video धारा का उसमी प्रभाव प्रतिरोध धारा और समय पर निर्वर करता है इसमें धारा को दुगूना करने पर उसमा कितनी हो जाएगी तो heating effect of electric current का जो formula होता है वो होता है h is equal to i square into rt i क्या है electric current है r resistance है और t जो है वो time है तो कार आए कि यहाँ पर धारा को दुगूना यदि कर दीजिए तो i को 2 square कर दीजिए 2 square rt तो 4 times जो है वो increase कर जाएगा 2 का square होकर कि 4 times तो 4 times c यानि चोगूनी हो जाएगी right option c हो जाएगा next question hay fever एक allergy प्रतिक्रिया है जो निम्ड में से किस के कारण होता है तो hay fever बाहरी या indoor allergy जैसे प्राग धूल के कंड आदी से allergy की प्रतिक्रिया के कारण होता है इसे allergy crinitis भी कहा जाता है लक्षान इसमें क्या होता है सर्दी जुकाम, नाक बहना, आखों में खुजली, कंजेशन, छीकाना आदी इसके लक्षान होते है जब बातावन में धूल कन ज्यादा होता है तब यह होता है तो इसमें से right option कौन सा हो जाएगा प्राग, right option c होगा next question, निमलिखित में से किस हार्मोन का मानव सरीर में रक्तचाप प्रबंधन में भूमिका होती है तो वो है वैसोप्रेसिन right option यहाँ पे यह होगा वैसोप्रेसिन जिसे anti-diuletic हार्मोन भी कहा जाता है pituitary glands में संसलेसित होता है यानि pituitary gland से एस्त्रावित होता है यह गुर्दे द्वारा पानी की धारन को बढ़ावा देने और रक्तचाप को बढ़ाने का काम करता है और oxytocin क्या करता है यह बच्चे के जन्व के समय दूध निकलना, मानव बैभार, प्रजनर प्रनारी आदी को नियंतरित करता है oxytocin और यह adrenaline क्या करता है adrenaline आत के कार्जों को नियंतरित करता है इसे लडाई या लडाई हर्मोन भी कहा जाता है मतलब यह रहा कि इसे fight और fight हर्मोन कहा जाता है और serotonin serotonin क्या करता है serotonin प्रमुक हर्मोन जो हमारे mood, भलाई और खुसी की भावनाओं को इस्थिर करता है next question कोबाल्ट किस बिटामिन में पाया जाता है तो बिटामिन B12 जो है इसका chemical नाम है sinokobalamin sinokobalamin में कोबाल आ रहा है यानि कोबाल्ट आ रहा है तो इसी में पाया जाता है कोबाल्ट विटामिन B12 में next question निमलिखित में से किस कोशिका अंको अत्मगाती थैली कहा जाता है suicidal bag of the cell कहा जाता है तो वो है lysosome lysosome जो बना है वो lysis से बना है lysis lysis का मतलब होता है खत्म कर देना नस्त कर देना तो ये है lysosome इसको कहा जाता है suicidal bag of the cell यानि कोशिका की आत्मगाती थैली right option D होगा next question photoelectric प्रभाव का उप्योग निमलिखित में से किस में होता है यानि photoelectric effect का यूज किस में होता है आनि के पुनुरुत पादर में होता है photo meter में भी होता है television में भी होता है fire alarm bell में भी होता है तो चारो में होता है so right option E हो जाएगा अब question ये एर आइज होता है कि photoelectric effect क्या है तो जही से माल लेजिए ये solar sun है और यहां पे कोई metallic surface रखा गया है तो जब suitable high frequency का light suitable high frequency कहिए या suitable low wavelength का light जब किसी metallic surface पे fall करता है तो metal के surface से electron eject हो जाते हैं निकल जाते हैं इसी phenomenon को photoelectric effect कहा जाता है इसके लिए Einstein को Nobel Prize भी मिला था I think 1920 में मिला था 1920 या 1921 में मिला था और ये question जो है BPSC में पूछा गया है कि Einstein को Nobel Prize किसके लिए दिया गया था तो photoelectric effect के लिए दिया गया था next question methane यानि CS4 में किस प्रकार का आबंध होता है किस तरीका का bond पाया जाता है तो इसमें covalent bond पाया जाता है यानि सह संजोजक आबंध पाया जाता है जैसे carbon है इसमें 4 hydrogen यह hydrogen यह hydrogen यह hydrogen है एक उपर hydrogen है hydrogen के पास एक electron है carbon के outer orbit में 4 electron है तो carbon जो है 4 hydrogen से electron को share किया है जैसे यह hydrogen जो है एक अपना और एक carbon का लेकर के अपना डूएट पूरा किया हुआ है यह hydrogen भी एक carbon का एक electron और अपने electron से एक डूएट पूरा किया हुआ है यह भी hydrogen वहीं किया है 4 hydrogen जो है एक अपना electron और एक carbon के electron को लेकर के अपना डूएट पूरा किया हुआ है यानि अपने आपको stable बनाया हुआ है उसी तरीका से carbon जो है अपना चार हाइडोजन के एक एक इलेक्टोन ले करके अपना ओक्टेट पुरा किया हुआ है तो सेरिंग से जो बॉंड बनता है जैसे ये जो बॉंड बना हुआ है या इस बॉंड के बनने में एक इलेक्टोन कार्बन का लगा हुआ है और एक electron जो है hydrogen का लगा हुआ है तो sharing से जो bond बनता है उसो covalent bond कहा जाता है और methane में जो है covalent bond ही बना हुआ है चारो जो bond है वो covalent bond यानि सह संजोजक आबंध बना हुआ है सो right option यहाँ पी यह हो जाएगा next question उपकर्णो और रुपांतरित उर्जा के लिए गलत जोड़े का चैन करे microphone मैं क्या होता है ध्वानी उर्जा को विद्यूत उर्जा में बदला जाता है यानि microphone जो है ध्वानी उर्जा को विद्यूत उर्जा में बदल देता है तो यह भी सही है डाइनेमो यानि electric generator क्या करता है electric generator या अंत्रिक उर्जा को विद्यूत उर्जा में बदल देता है मतलब यह रहा कि magnet और एक coil को जब उसके बीच में relative motion आ जाता है यानि magnet को coil के चारो तरब घुमा दीजिए या फिर coil को magnet के चारो तरब घुमा दीजिए तो उस coil में conducting coil में एक EMF generate हो जाता है यानि वहां पर एक voltage generate हो जाता है यानि वहां पर एक battery बन जाता है और जब voltage generate हो गया तो electric current flow होगा तो मतलब घुमाने से rotate करवाने से या relative motion देने से यानि यांत्रिक कार्ज करने से यांत्रिक कार्ज करने से mechanical work करने से वहां electricity generate होड़ा है तो क्या कहेंगे वो हाँ पर यांत्रिक उर्जा जो है वीदित उर्जा में बदल रही है तो ये भी सही है सितार क्या करता है सितार यांत्रिक उर्जा को ध्वानी उर्जा में सितार पर वर्क किया जाता है और वहाँ से अवाज निकलती है सितार को बजाते हैं तो हम जो भी बजाने वाला है सितार वो क्या करता है उस पर वर्क करता है यानि मेकेनिकल वर्क करता है यानि मेकेनिकल इनरजी उसके द्वारा किया गया mechanical work जो है ध्वानी उर्जा में बदल जाता है अब आज निकलते हैं music वहाँ से निकलना सुरू हो जाता है तो यह भी सही है so इस में से सभी सही है correctly matched है so right option यह हो जागा more than one next question 155 degree foreign height command Celsius में कितना होगा तो foreign height और degree Celsius को relate करने वाला जो formula होता है f minus 32 f minus 32 by 9 is equal to c by 5 होता है तो यहां से c is equal to हो जाएगा 5 by 9 into f minus 32 f minus 32 तो यहां से 5 by 9 into f का value दिया हुआ है 155 यानि 155 155 में से 32 को घटा दीजिए इतना हैगा इधर हो गया 5 by 9 9 2 5 में से 2 गया 3 अब फिर यह बच गया 15 15 में से 3 गया 12 तो तीन से कार दीजिए 34 के बारे तीन एकम 31 बार में कटा तीन से तो उपर हम करें तो पांच एकम 5 एकतालीस में पांच से मुल्टिप्लाई करना है तो पांच एकम 5 पांच 24 के 20 205 होगा और 205 में 37 में डिभायर करना है तो 3 चक्के 18 दो बचा तीनो बठे चाववीच एक बचा तीन तिया 9 33 तो कितना आ रहा है 68.3 degree Celsius So right option यहाँ पे कितना हो जाएगा B होगा यह B में दिया हुआ है 68.3 degree Celsius Next question समताप मंडल को जेट भीमान उड़ाने के लिए आदर्स कहा जाता है क्योंकि आदर्स इसलिए माना जाता है क्योंकि वहाँ पे मौसम संबंधी घटनाएं नहीं होती है तो इसमें से जो D option दिया हुआ है बादलों और अनमौसमी घटनाओं की अनुपस्थिती की कारण यह right option यहाँ पे हो जाएगा D समताप मंडल में बहुत हीं सुस्क हावा होती है और इसमें जलबास्प कम होता है और इस वज़े से इस परत में कम बादल पाये जाते है और मौसम संबंधी घटनाएं जो है नहीं होती है इसलिए यह सूटेबल मना जाता है जेट भी मानों की उड़ाने के लिए नेक्स कोस्चन चंद्रमा का कितना प्रतिसत भाग प्रित्वी की सता से दिखाई देता है तो आम तोर पर 50 प्रतिसत भाग दिखाई देता है लेकिन लिबिरेशन के प्रिक्रिया के कारण 69 प्रतिसत तक 59 परसेंट तक भाग दिखाई देता है और हम देख सकते हैं तो 57 से 59 परसेंट तक right option B होगा Next question, यदि किसी तार का ब्यास तीन गुना कर दिया जाए तो उसका प्रतिरोध क्या होगा तब ब्यास यानि diameter को 3 times किया जा रहा है मतलब radius भी 3 times हो जाएगा R भी जो है, वो 3 times हो जाएगा R 3 times, 3 times increase किया जा रहा है तो हम जानते हैं कि R is equal to होता है यानि resistance is equal to होता है resistance is equal to होता है Rho L by A, area of cross section तो Rho तो Rho है L by area of cross section यानि Pi R square तो R को जब हम 3 times कर देंगे R 3 times हो जाएगा तो बटे में 3 का square होकर के 9 times हो जाएगा तो resistance क्या हो जाएगा? कम हो जाएगा 1 by 9 times यानि एक बटा नौवा भाग हो जाता है एक बटा नौवा भाग हो जाता है So right option यहाँ पर यह हो जाएगा प्रतिरोध एक बटा नौवा भाग हो जाता है Next question निमलिखित में से किस जीव में पोशन का तरीका परजीवी पोशन परकार का होता है परजीवी पोशन परकार का मतलब पारासिटिक मोड अफ नूट्रीशन तो प्लाजमोडियम एक परजीवी है और इसमें पोशन का परजीवी तरीका होता है इन चारों में से प्लाजमोडियम जो है एक परजीवी है परासाइट है और इसी में जो होता है परासिटिक मोड अफ नूट्रीशन होता है So right option यहाँ पर B होगा और यह पेरामीसियम, पेंसिलियम, पेनिसिलियम, अमीबा इन तीनों में जो है खोलो जो इक परकार का पोशन होता है So right option यहाँ पर हो जाएगा B Next question अनुवन सिखी के जनक के रूप में किसे जाना जाता है तो जोर्ज मेंडल को जाना जाता है मेंडल राइट अप्शन ए है Father of genetics Next question किस जानवर का दिल तीन कक्षिय होता है यानि किस जानवर के हर्ट में थ्री चेमबर होते है मेड़क के हर्ट में थ्री चेमबर होते है मचली में दो चेमबर होते है मगरमच में चार चेमबर तोता में चार चेमबर So right option यान पी ए हो जाएगा मेड़क के हर्ट में थ्री चेमबर होते है तीन चेमबर Next question पुष्प के नर्भाग को कहते है पुष्प के नर्भाग को पुंकेशर कहा जाता है राइट अप्शन C होगा पुमंग पुंकेशर से बना होता है परतेक पुंकेशर को नर्भ प्रजनल अंका प्रतेनी धित्तु करता है परतेक पुंकेशर जो नर्भ प्रजनल अंका प्रतेनी धित्तु करता है में एक डंठल या एक रेशा और एक प्राग कोश होता है बाहदल यानि कैलिक्स पुस्प का सबसे बाहरी भाग होता है कोडोला पंखुडियों से बना होता है एस्तिर केसर पुस्प का मादा भाग होता है Next question मानो सरुन में पस्टलियों के कितने जोड़े होते हैं तो 12 जोड़े होते हैं Right Option C होगा Next question pencil द्वारा लिखे सब्दों को मिटाने के लिए G से rubber का प्रयोग किया जाता है वो मूलता होता है क्या होता है तो वो vinyl rubber होता है vinyl right option A होगा next question निमलिखित में से किस धातु का प्रमारू दरबमान उच्चतम होता है ये लेड का प्रमारू दरबमान जो होता है क्लेटिनम का होता है इक सोब पंचानवे दसंदेल्ग जीरो नौ इकसो यानि one нар Nicholas क्यूक्टि ले लीजी और मरकरी का कितना होता है और कि का दो सब होता है्टू सब एक ले सकते हैं 200.59 तो 200 ले लिजी लेड का कितना होता है लेड का होता है 207 207 अब गोल्ड का कितना होता है सोने का 196.97 यानि 196 ले सकते हैं 196 सबसे ज्याद किसका आ रहा है लेड का रहा है प्रमार उद्र विमान नेक्स्ट कोस्टिन द्हुगा उदा हरान है तो द्हुवा एक प्रकार का ऐरोसोल है और ऐरोसोल में क्या होता है यह उद्राशाल और मिक्स्ट्र होता है वही द्धोब के वह सकते हैं hablar US बघN एक सोलिग होता है और छोनी बी डिए डिक्प्स है यहृ इसी को बेर कहा जाता है by next question न्मनेखित में से कौन एक मिथातर में से वी फिरत प्रफटोबर को आप देखेंगे तो प्रोडिकट टेबल में एक ही माति म्होडा पाए में पजलने पॉस्य नहीं है जो liquid phase में पाया जाता होगा room temperature पर एंसल जो हो जायगा वो C होगा bromine next question रियान रसाइनिक रूप से है तो रियान रसाइनिक रूप से cellulose होता है right option D होगा रियान पुनरजीवित cellulose से प्राप्त फाइबर है जो आमतर पर लकडी के गुदे से प्राप्त होता है रियान आमतर पर यूकलेप्टिस के पेंडों से बनाया जाता है लेकिन बास का पासादी जैसे किसी भी पोदे का उप्यों किया जा सकता है इसकी आन्विक संरस्ना यानि molecular जो structure होता है वो cellulose के समान होता है next question सूर्ज अपने उर्जा प्राप्त करता है हिलियम नाभिक के भी खंडन से नहीं हैडोजन नाभिक के भी खंडन से बिलकुल नहीं हैडोजन नाभिक का हिलियम नाभिक में संलैन से यह सही है हैडोजन नाभिक में हिलियम नाभिक का संलैन से हैडोजन नाभिक में हिलियम नाभिक का संलैन से नहीं यह भी गलत है तो तीन गलत है, सी सही है यहां भी, सन के कोड के अंदर, चार हाइडोजन की नुकलियाई मील करके, हिलियम की नुकलियस बनाते हैं, और उसमें जो मास में जो डिशेक्ट आता है, जो दरब्यमान में जो कमी आती है, वहीं उर्जा में पड़िवर्तित हो जाती है, अब क्व होता है, तो जब दो या दो से अधिक छोटे नुकलियाई, दो या दो से अधिक छोटे नुकलियाई मील करके, एक बड़े नुकलियस को बनाते हैं, तो सवाल यह है कि बड़े नुकलियस बन जाने से उर्जा कहां से निकल जाती है, तो यदि आप इन दोनों छोटे नुक उसे के स्व मासें से कम ही है मतलब मास कम हो जाता है मास में जो डिफेक्ट आ जाता है आइंस्टीन का एक इक वेस्टन है आइंस्टीन का मास इनर्जी ईको बेलेंस ऑक्येशन ईजीओ टू-Delta-m-e into c-a-square डेल्टा-M क्या है? मास में जो कमी आई उसमें CSYR से मल्टिपलाई कर दीजिएगा तो उरजा निकल जाएगी तो जो मास में जो कमी आ रही है उसी के फोलोसर्व उरजा निकलता है नावकीय सनलाइन में नाब किये संलाइन यानि नुक्लियर फ्यूजन रियक्षन के प्रिंसिपल पर भी हाइडोजन बंब काम करता है यह इस पर बीप्यसी क्वेशन पूछ चुकी है को नेक्ष्ट कोश्चोन요 गाड़ बीद्यूत वाइरींग मुलणू रूप से एक है तो गहाड़ रिदूत वाईरींग क्या है क्या सुरीज कनेक्शन है या फिर दोनों तो वह एक समनांतर कनेक्शन यानि पैरलल कनेक्षन होता है या अब देख लेते हैं कि क्यों पैरलल कन से किरिज कर्नेक्शन Доुसि जो नहीं नहीं तरह जिरीज कनेक्शन का इन स्टाया क्यों एक रेसिस्टेंश यहाँ पर माले जी यह यह वालमने लिए यह वीजिन ली या और एक ले लिया और इस में करेंट फलो कर आरहे हैं यदी सीरी में यह तो किसी किन्वसी अधी बलब कंटो शेका ही एजाता हिए पिर यहां से ल्रीस के पास में पहूंचेगा ही नहीं तो लखर बिद रहेगा और काम करना दबन्द कर देगा तो इसलिए इसको सिर्लेज कनेक्शन में हम नहीं जोडेंगे अब पैरलल कनेकशन में — क्या होता है एक रेसिस्टेंस यह है सा इसके थी जोड़ दीजीvic कि और यहां से फिज्टु LI अब दे दीजी यहां से सउक्रेश गारateur है तो जब हम देते हैं तो यहां पे वोल्टेज दोनों की एकुरोंस जो कि यानि पॉटेंटियल डिफरेंस यानि विवांतर जो होता है सिम्म्राता है जितने बी 0 3 जितने बी डिवाइसस हैं यदी पैर्लैल में करनेक्टेर था थे उनके Sums जो पोटेंशल डिफ्रेंस होगा यानि विवांतर जो होगा यानि वोल्टेज होगा वह सेम रहता है पहला कारण तो यह है दूसरा कारण यह है कि किसी कारण बस यह मान लीजिए यह डिवाइस यदि खराब हो जाता है तो इसके थुरू तो करेंट जाएगा ही जाएगा दूसरा कोई एक डिवाइस खराब हो जाता है तो भी करेंट बाधित नहीं होगा तो क्या है यह सामनांतर कनेक्शन यानि पैरलल कनेक्शन है राइट ऑप्शन भी होगा नेक्स्ट कोश्चन एस्टेलेस सेस्टिल पैन के नीचे तांबे का लेप क्यों लगाए जाते हैं तांबे का लेप क्यों लगाया जाएगा पैन में यानि पैन जो है उसके पैंदी में तांबा क्यों लगाया जाता है इसलिए लगाया जाता है कि तांबे की जो विद्यूत चलकता है विद्यूत नहीं थर्मल कंड़क्टिवीटी जो है वह ज्यादा है एस्टेलेस एस्ट कराए हुए हैं कोई बर्तन रख रहे हैं तो यहां वाला जो पॉर्शन है इसके पर लगा दिया जाता है कॉपर लगा देने समाली इसमें हम दूद गरम कर रहे हैं दूद इसमें गरम कर रहे हैं तो यहां पर बर्णर से जो हीट आ रहा है क्या करेगा यह कॉपर लगा दिया एस्टील, एस्टेनलेस एस्टील के पैन के नीचे तांबे का लेप लगाया जाता है, राइट अप्शन B होगा, तो डियर एस्पिरेंट्स, ये रहा साइंस के 30 कुश्चन का डिस्कसन, अब हम मैथ के कुश्चन को डिस्कस करते हैं, मैथ का कुश्चन नमबर वन, सांत जल में एक नाव की गती 15 किलो मीटर घंटा है, सांत जल में एस्टील वाटर में, और धारा की गती 5 किलो मीटर घंटा है, तो धारा के अनकुल यदि कोई नाव चलेगा, तो उसकी गती क्या हो जाएगी, 15 पलस 5 यानि 20 किलो मीटर प्रती आवर, नाव धारा के प्रतीकुल 60 किलो मीटर और धारा के अनकुल समान दूरी कितने समय में तय करेगी, मतलब ये रहा कि धारा के अनकुल जा करके धारा के प्रतीकुल फिर आने में कितना टाइम लगेगा उसको, 60 किलो मीटर, प्रतीकुल 60 किलो मीटर, मतलब 60 किलो मीटर गया और 60 km आई नाउ तो कितना टोटल कितना टाइम लगा उसको तो एस्पीड बोट अपेस्ट्रिम यानि धारा के प्रतिकूल धारा के प्रतिकूल नाउ की चाल कितनी हो जाएगी 15-5 यानि 10 km पर आवर और धारा के अनकूल कितनी हो जाएगी यानि एस्पीड बोट डाउन एस्ट्रिम कितनी हो जाएगी 15-5-20 km पर आवर तो जाने में कितना टाइम लगेगा 60 km जाना है 60 km आना है एक 880 4 बरसो में चक्रवि miyaj, भार्षिक चक्रविर्द्य ब्ययाज पर स्लयम का तिन गुना हो जाती है तो लेद इसी समांधर से कितने बरसों में यह स्लयम का नवगुनी हो जाएगी चार बर्सों में तिनगुनी हो जाती है तो कितने बर्सों में नवगुनी हो जाएगी तो हम माल लेते हैं कि प्रिंसिपल यानि मूलधन जो है वो पी है तो चार बर्सों में तिनगुना हो जाड़ा है तो जानते हैं कि कितना होता है A is equal to होता है P into 1 plus R by 100 to the power N यानि T कह देजी क्या होता है A is equal to P into A is equal to P into 1 plus R by 100 to the power time N कहिए या T कहिए यह फर्मूला होता है इस फर्मूलाम पुट कीजिए तीन गुना हो गया तीन गुना हो गई रासी तो 3P कर दीजिए P into 1 plus R by 100 का power 4 यहां से तो P से P कट गया 3 इधर बचा तो यह वाला जो power है 4 इधर आएगा तो 1 by 4 power बन जाएगा 3 का तो हमने क्या किया वैलू निकाल लिया 1 plus R by 100 का वैलू 3 का power 1 by 4 equation 1 का दिया अब दूसरी तरफ का दिया देख लिजिए का रहा है कि कितने अधर हो गया 1 plus R by 100 का पावर T 1 plus R by 100 का भहलू हम निकाल चुके हैं 3 का पावर 1 by 4 तो इसका पावर है T तो किसी भी नभर का पावर का पावर हो तो पावर पावर में मल्टिप्लाई हो जाता है यानी 1 by 4 into T हो जाएगा यानि T by 4 हो जाएगा इधर हमने left hand side में क्या आया हुआ है 3a square आया हुआ है 3a square लिखा हुआ है right side में क्या आ गया 3 का power t by 4 तो left side में 3 का square है और right side में 3 का power t by 4 है दोनों equal है इसका मतलब है कि power equal होगा ता मतलब t by 4 2 के equal हो जाएगा इसलिए t is equal to 8 years हो जाएगा मतलब वो रासी आठ सालों में नोगुनी हो जाएगी सो राइट अप्षन वहाँ पे B हो जाएगा नेक्स्ट कोश्चन X, Y और Z एक कार्ज को करमसा 80, 120 और 160 दिनों में कर सकते हैं X जो है 80 दिन में Y जो है 120 दिन में Z जो है 160 दिन में कर सकता है उस कार्ज को X और Y 24 दिनों तक एक साथ कार्ज करने के बाद कार्ज छोड़ देते हैं 24 दिनों तक कार्ज करने के बाद कार्ज को छोड़ दिये यदि Z की कार्ज कुसलता यानि Efficiency कार्ज कुसलता यानि Efficiency आधी कर दी जाए तो Z सेस कार्ज को कितने दिनों में पूरा कर सकता है यानि उसकी efficiency, z की efficiency यदि हाफ हो जाए तो z जो है बाकी कार्ज को कितने दिनों में पूरा कर सकता है तो हम जानते हैं कि work is equal to होता है time into efficiency यानि कार्ज is equal to होता है summen into दक्षता, कार्ज कुसलता तो अब efficiency of x यानि x की दक्षता यानि कार्ज कुसलता कितनी हो जाएगी 1 by 80 अब y की कार्ज कुसलता कितनी हो जाएगी 1 by 120 और z की कार्ज कुसलता कितनी हो जाएगी 1 by 160 अब देखिए x और y मिलकर 24 दिन में work का कितना part complete करेंगे X और Y दोनों मिल करके 24 दिन में काम का कितना परसेंट कंपलीट करेंगे तो हम जानते हैं कि वर्क का जो पार्ट होता है वो होता है टाइम इंटू Efficiency तो टाइम कितना दिया हुआ है 24 गंटा तो एक का निकाल लीजिए 24 इंटू 1 बटा 80 Efficiency यानि वर्क इंटू Efficiency टाइम इंटू Efficiency 24 इंटू एक बटा 80 पलस बीकर वाई का निकाल लीजिए 24 इंटू एक बटा 120 तो इतने पार्ट को कंपलीट कर लेंगे दोनों मिल करके 24 तीन में तो 14 ले लिजिए 24 ले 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 तहां वन वाई 80 वाई 120 हो गया अब यहां से 80 और 120 में क्या सामिल है 4050 He jusqu 840 10 में 112 बारे 120 तो 40 इसमें क्मण ekंट 10 20 а अंदर 40 रहे लिओ और 2020 इस कमन लें लेंगे तो 1 by 3 हो जाएगा यानि 24 by 40 into 1 by 2 plus 1 by 3 हो गया LCM कितना हो जाएगा 2 और 3 का 6 हो गया एड करेंगे तो हो जाएगा 3 plus 2 यानि 5 उपर में आ जाएगा इधर हमने क्या किया हुआ है 24 बटा 40 तो 8 से काट दीजिए 8 तीया 24 24 थिरी बार में कटेगा और 48 जो है 8 पचे 40 यान 3 बटा 5 तो 3 बटा 5 हमने लिग दिया उसके बाद में 5 उपर आया हुआ तो 5 से 5 कट गया बच गया क्या आथ 23 कट गया दो यानी हाफ पाट यानि आधा काम को कर लेंगे एकस और वाई 24 दिनों में डा बचा हुआ हाफ पाट बचा हुआ है अभी अब जेट की कितनी होत है हाफ हो गई पहले जेट की इफिजेंसी कितनी चाप हो गई 1 by 160 थी अब हाफ हो गई ते 1 by 320 हो गई अब efficiency जेड की अभी हमने देखा work is equal to efficiency into time efficiency into time time is equal to क्या होगा work by efficiency होगा तो जेड की जेड कितने दिनों में काम complete करेगा यह निकालने के लिए हम क्या करेंगे remaining work जो काम बचा हुआ है उसमें जेड की efficiency से क्या करेंगे हम divide कर देंगे तो बचा हुआ काम अभी हाफ पार्ट बचा हुआ है और जेड की efficiency अब हो गई है 1 by 320 तो 1 by 2 into 320 by 1 हो जाएगा यानि 320 by 2 160 days यानि बचे हुए काम को जेड जो है जब efficiency उसके हाफ हो जाती है तो वो 160 दिन में पूरा कर लेगा write option यहाँ पर C होगा next question है एक ऐसी बस्तू बेशता है जिसकी कीमत 500 रूपे है और वह B को 20% के लाव पर बेशता है मतलब A 500 रूपे में खड़ी दी हुई बस्तू को 20% के लाव पर B को बेश देता है अब B क्या करता है B जो है इसे C को बेशता है और A को भूगतान की गई कीमत पर 10% का लाव मतलब B जो है C को 10% लाव लेकर के बेश देता है तो C B को कितना भूगतान करता है ये निकालना है तो देखिए Cost Price of A यानि A का क्रैमूल दिया हुआ है 500 रूपया तो A का B क्रैमूल कितना हो जाएगा जो A का B क्रैमूल होगा वहीं B का क्रैमूल होगा यानि Cost Price of B जो होगा Sailing Price of A होगा यानि मतलब ये रहा कि B का जो क्रैमूल होगा A के B क्रैमूल के बिराबर होगा और वो कितना होगा 20 प्रतिसद के लाव पर बेश था है तो हम क्या करेंगे 500 पलस 500 का 20% निकाल देंगे तो ये कितना आ जाएगा 20 से 105 बार में कटेगा अब 5 से 500 बार में कटेगा तो आगया 500 पलस 100 यानि 600 मतलब A का जो B क्रैमूल हुआ यानि B का क्रैमूल जो हुआ वो 600 रुपया होगा अब इस 600 का 10 प्रतिसद लाव ले करके ये C को बेश देता है B तो Cost Price of C यानि C का जो क्रैमूल होगा वो B के B क्रैमूल के बराबर होगा Selling Price of B और वो कितना हो जागा 600 पलस 600 का 10% 10% वो लाव ले करके बेशता है तो 600 पलस 600 का 10% अब यहां से 1 0 से 1 0 कार दीजिए 2 0 से 2 0 कार दीजिए बचेगा 60 बचेगा इधर 600 बचेगा इधर तो कितना हो जागा 660 राइट ओप्शन यह हो जाएगा यहां पे Next Question यदि 32 गुने 4 का पावर X पलस 2 is equal to 2 to the power Y 2 का पावर Y हो तो Y बराबर होगा तो दिया हुआ 32 into 4 to the power X पलस 2 is equal to 2 to the power Y दिया हुआ है 32 को क्या लिख सकते हैं 2 to the power 5 लिख सकते हैं और 4 को क्या लिख सकते हैं 2 का S square अब उस पे पावर चड़ा हुआ है X plus 2 is equal to 2 to the power Y अब 2 to the power 5 into जो पावर का पावर है वो पावर पावर मल्टिप्लाई हो जाते हैं तो 2 का पावर 2 into X plus 2 हो जाएगा is equal to 2 to the power Y अब देखिए अब 2 बेस सेम हो तो पावर 8 हो जाएगा यहाँ पे तो 2 का पावर हो जाएगा 5 plus 2 into X plus 2 यानि 5 plus 2 into X plus 2 is equal to 2 to the power Y अब बेस सेम है तो पावर सेम हो जाना चाहिए यानि Y is equal to हम डिरेक्ट लिख सकते हैं 5 plus 2 X plus 4 यानि Y is equal to 2 X plus 9 तो Y is equal to 2 X plus 9 राइट अप्षन यहाँ पे क्या हो जाएगा B हो जाएगा Next question A और B क्रमसा अस्थान X और Y से एक दूसरे की और X साथ चलना सुरू करते हैं रास्ते में मिलने के बाद A और B Y और X अस्थान तक पहुँचने में क्रमसा 5.4 घंटे और 2.4 घंटे लेते हैं यदि B की गती 67.2 किलोमेटर प्रती घंटा थी तो A की गती कितनी थी किलोमेटर पर आवर में Question को यदि हम ध्यान से समझें तो हम पाते हैं कि 2 जगह है एक तो X यह पॉइंट X है और यह पॉइंट Y है A जो है X से Y की और चलना सुरू करता है मान लेते हैं कि B A Speed से चलना सुरू करता है A जो है B A Speed से चलना सुरू करता है और B जो है मतलब A जो है दाएं तरफ जा रहा है B A Speed से B जो है बाएं तरफ आ रहा है B B A Speed से दोनो M पॉइंट यानि meeting point पे आ करके मिल जाते हैं और हम माल लेते हैं कि A और M के बीच में S A distance है यानि A जो है S A distance ट्रेबल करके M तक गया हुआ है और उसी तरीका से B जो है S B distance ट्रेबल करके M तक आया हुआ है ठीक है? तो अब देखिए जितना time में A M तक पहुँचा है उतने ही time में B भी M तक आया हुआ है तो time दोनों का तो same लगेगा time दोनों का same होगा तो इसलिए time same है मतलब T A is equal to T B है तो time is equal to क्या होगा? distance by speed यानि दूरी बटा चाल तो दूरी बटा A के लिए दूरी बटा चाल कर दीजिए यानि दूरी बटा चाल कर दीजिए यानि दोनों का time equal होते है यानि S A by B is equal to S B by B होगा आप यहां से तो B A by B B कर दीजिए B B को इदर left में भेज़ दीजिए B A को जो है right में भेज़ दीजिए तो B A by B B is equal to यहां से आ गया S A by S P equation 1 मान लिजिए अब M पे मिलने के बाद में जो B है जो बाएं की तरफ हा रहा था बाएं ही चलते रहेगा और A करके X point तक पहुँचेगा और A जो है दाएं जा रहा था तो M से दाएं की और आगे बढ़ते हुए Y point पे जाएगा ठीक है तो M पर मिलने के बाद A S B दूरी तरह करके Y तक पहुचेगा और B S A दूरी तरह करके A तक पहुचेगा मतलब M से A जो है S B दूरी तरह करके Y तक जाएगा तो फिर A के लिए लिख लिए जीए A कितना दूरी तरह करके Y तक जाएगा S भी दूरी तया करके जाएगा तो हम जानते हैं velocity into time यानि speed into time is equal to distance यानि चाल और समय को multiply करेंगे तो वो distance वहाँ से निकल जागा दूरी निकल जागा तो T A into V A is equal to S B आ गया उसी तरीका से B को लिख दीजी T B into V B is equal to S से आ गया अब question में ये दिया हुआ है कि meeting point से Y तक पहुँचने में A को 5.4 आवर लगता है तो A के लिए लिख दीजीए यहाँ पर 5.4 T A के जगप हमने लगती है 5.4 into V A is equal to S B either B के लिए लिख दिया 2.4 लगता है मतलब meeting point से M से X तक left की और X तक आने में B को जो है 2.4 आवर लग रहा है तो 2.4 into V is equal to S से अब क्या कर दीजे दोन एक में दूसरे से डिवाइड कर दीजे यानि इसमें 5.4 V A is equal to S B में हमने डिवाइड कर दिया 2.4 V B into S से डिवाइड कर दिया तो decimal से decimal कर जाएगा और यहां से 8 से 6 से कर दीजे 4.9 बार में 6 से 4.4 बार में 9 by 4 V A by V B इधर आ जाएगा इधर S B by S से आ जाएगा डिवाइड करेंगे तो यानि 9 V A by 4 V B आ गया S B by S से आ गया अब इसको उलट दीजी यानि उलट देंगे तो 4 V B by 9 V A आ जाएगा और इधर S B by S से है तो S A by S B आ जाएगा उलट क्यों दीए क्योंकि एक equation पीछे आया हुआ है S A by S B का भेलू आया हुआ हुआ है वहाँ पे तो अब दोनो equation से S A by S B जो है दोनो equation से तो यह 4 B by 9 A जो हो जाएगा उधर जो आया हुआ है V A by V B V A by V B यह V A by V B के इक्वल हो जाएगा आप cross multiplication कर दीजिए cross multiplication करेंगे तो V A square by V B S square is equal to 4 by 9 आएगा यानि V A by V B is equal to under root 4 by 9 4 का root 2 9 का 3 यानि V A by V B का भेलू जो आजाएगा 2 by 3 आजाएगा इसलिए V A is equal to कितना आजाएगा 2 by 3 V B तो 2 by 3 V B का भेलू दिया हुए 67.2 तो कर दीजिए 3 से 22.4 टाइमस में कटेगा 2 से 22.4 में हम multiply कर देंगे तो 44.8 आएगा km per hour इसलिए right option C होगा यहाँ पे next question A, B, C, D और F को कितने अलग तरीकों से तो इसमें से 6 है A, B, C, D, E, F तो A, B, C, D, E, F है कह रहा है कि इस तरीका से इसको arrange करना है व्यवस्थित करना है कि D, E, F तीनों एक साथ है तो हम क्या करते हैं रसी से बान देते हैं तीनों को D, E, F को रसी से बान देंगे तो एक हो गए तो इसको A काउंट कर लीजी और A, B, C, यह 3 हो गए तो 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 टोटल अब कितने हो गए नमबर 3, 1, 4, 4 चार चीजों को आपस में पर्मूटेट करेंगे कितने बार में फ्यक्टोरियल 4 टाइमस में तो इन चारों को फ्यक्टोरियल 4 टाइमस में हमने इसको पर्मूटेट कर दिया अब इन तीनों को भी तो आपस में रेंज कर सकते हैं D पहले है, E उसके बाद, F उसके बाद में F पहले आ जाएगा, F ED भी हो सकता है F DE भी हो सकता है, वो भी एक रेंजमेंस हो सकता है तो इन तीनों के रसी को अब खोलके इनको आपस में पर्मूटेट कर दीजी तो पर्मूटेट करेंगे तो कितने बार में? Factorial 3 बार में तो अब इसका वेलू कितना हो जाएगा? Factorial 4 का 4 into 3 into 2 Factorial 3 का हो जाएगा 3 into 2 तो इधर हो गया 6, यहां हो गया 6 36, 36 में 4 से multiply करेंगे तो कितना हो जाएगा? 144 Right option यहां पर हो जाएगा B Next question 5, 6, 8, X 20, 36 में X का स्थान पर क्या है? अब देखिए इसमें 5 से 6 एक जोडा गया है 5 से 6 जाने में कितना जोडा गया है? एक जोडा गया है और 6 से 8 जाने में 2 जोडा गया है तो यहां एक जोडा गया है यहां पर दो जोडा गया तो 1 इंटू 2 जोड़ दिया 8 हो गया 6 में अब 2 इंटू 2 करके जोड़ दीजी इसमें पैटरन तो यहीं चल रहा है न इसमें 8 से X तक जाने में तो 2 x 2 कर के जोड़िए, तो 2 x 2 कितना हो गया, 4 हो गया, 8 में फोर जोड़ेंगे तो कितना हो जागा, 12 है रहा जाएगा, मतलब x का value 12, अब फिर क्या करेंगे, 12 में, जो यहां 4 आया होगा है, 4 x 2, 8 जोड़ेंगे तो 20 आजाएगा, ठीक है अब 20 में 8 आया हुआ है तो 8 इंटू 16 जोड़ देंगे तो 36 आयेगा ठीक है तो यहां पर 12 एंसर हो जाएगा राइट अप्शन ए होगा नेक्स्ट कोस्टन यदि आयत की लंब आयत की चौणाई 30 सेंटीमीटर और आयत का बीकन दो 2x-10 सेंटीमीटर है यदि आयत का छेत्रफल 1200 बर्ग सेंटीमीटर है तो एक्स का मान क्या होगा यहां पर आयत की चौणाई यानि बी का भेलू दिया हुआ है यहां बी तो आयत की चौणाई कितनी दी हुई है 30 सेंटीमीटर और एर्या कितना दिया हुआ है लगी 1200 सेंटीमीटर तो एल का बेलू कितना हो जाएगा बारे सबाइबी तो बारे सब तो ट्वेल हंड़ेट बाइट करके 40 सेंटीमीटर आ अब हम डाइगोनल इस under root L square plus B square और इस diagonal का value दिया हुए 2X minus 10 under root यहाँ पर देख लिजी 30 का square plus 40 का square करेंगे तो देखिए यहाँ पी हम जानते हैं कि जो Pythagoras theorem में combination जो होता है 3, 4 and 5 का होता है मतलब 3 का square, 4 का square 5 के square के equal होगा तो यहाँ पर देख लिजी 3 का 3 का 10 times किया गया है 4 का 10 times किया गया है तो इसका जो value आएगा, वो कितना आएगा 5 times आएगा, मतलब 50 आएगा, तो मतलब इसका value हम निकालेंगे तो कितना आएगा, 50 आएगा तो 50 आएगा और इधा 2X minus 10, तो 50 is equal to 2X minus 10 या आप ऐसे नहीं जानते हैं, तो 30A square plus 40A square का root ही निकाल लिजी 25 सब आएगा 25 सब का square root निकालेंगे तो 50 आएगा, तो 50 is equal to 2X minus 10 आगया, तो 2X is equal to 50 plus 10 हो गया, तो X का value जो हो गया 60 by 2 हो जाएगा, तो 30 आजाएगा, तो right option जो हो जाएगा, वो is equal to 9, तो X, Y का मान गयाद कीजिए, question में दो चीज़ दिया हुआ है, X plus Y का value दिया हुआ है, and X cube plus Y cube का value दिया हुआ है, तो इसको square कर दीजे दोनों side में, squaring both sides, तो X plus Y का whole square is equal to 9 square, अब X plus Y के whole square को तोड़िए, आप तो X square plus Y square plus 2XY is equal to 81, तो यहाँ से हम किसका value निकाल लेंगे, X square plus Y square का value यहाँ से हम निकाल लेंगे, X square plus Y square is equal to हो जाएगा, 81 minus 2XY, अब आगे देख लीजे, यह दिया हुआ है, XQ plus Y cube is equal to 405, तो हम जानते हैं, AQ plus B क्यों होता है, वो होता है, A plus B into A square minus AB B plus B square होता है, is equal to 405 दिया हुआ है, अब X plus Y का value दिया हुआ है, already 9 हम put करेंगे आगे, X plus Y into X square plus Y square का value कितना रखेंगे, 81 minus 2XY, तो 81 minus 2XY हमने रख दिया, एक minus XY तो already है ही, is equal to 405, अब X plus Y का value 9 दिया हुआ है, और यह minus 2XY या minus XY, मिल करके कितना हो गया, minus 3XY हो गया, 81 minus 3XY is equal to 405, इस 9 को भेंज दिजी, 405 में, बटे में कर दिजी, तो यह कर जाएगा, 9 से 405, 45 टाइमस में कटेगा यहाँ पे, तो अब यहाँ से 81 minus 3XY is equal to 45 आया हुआ है, तो XY का भेलू यहाँ से निकालने के लिए क्या करेंगे, 3XY को इधर भेंज दिजी, यानि 81 minus 45 is equal to हो जाएगा, 3XY, तो XY का भेलू निकालने के लिए, 3 को इधर बटे में भेंज देंगे, यानि 81 minus 45 by 3, 81 minus 45 घटेगा, 36 होगा by 3, यानि 12 हो जाएगा, राइट अप्शन यह हो जाएगा, तो फ्रेंड्स यह रहा, साइंस के 30 कोश्चन का डिसकाशन, और मैत के 10 कोश्चन का डिसकाशन, आप बने रहे इस चैनल के साथ, मिलते हैं किसी दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए, तक के थाएगा, तक के थाएगा,